Hello guys, Radhe Radhe, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। आज मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार homemade gulab jamun recipe, जो आप सब बहुत ही आसानी से घर पर ही बनाकर खा सकते हैं, एकदम पार्टी वाले। तो आइए शुरुआत करते हैं बनाने की। उससे पहले स्वागत करती हूँ आप सबका हमारे चैनल Rama ki testi recipe में। तो ये देखिए, ये है प्रीमिक्स gulab jamun प्रीमिक्स। ये मिक्स आता है, इसमें आपको कुछ भी झंझट पालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मतलब कुछ भी ऐड करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगी वैसे वैसे आप बस फॉलो करके बनाना और बहुत ही बढ़िया आपके gulab jamun घर पे ही बन के रेडी हो जाएंगे। तो ये हमने लिया है एक कटोरी प्रीमिक्स, उसके बाद आधा कटोरी और लेंगे। कुल मिला के हमने डेढ़ कटोरी प्रीमिक्स लिया है। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे सॉफ्ट होने के लिए तीन चम्मच घी, देसी घी, और हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे आधा गिलास दूध लिया है हमने। दूध आप हल्का सा मतलब नॉर्मली ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको गर्म करना है या फिर ज़्यादा ठंडा है। ज़्यादा ठंडा ना हो, हल्का सा मतलब गर्म कर लेना। अगर ज़्यादा ठंडा हो आपका फ्रीज वाला हो, हो तो हल्का सा गुनगुना करना, बिल्कुल हल्का सा। और आपको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो लगाना है, एकदम आटे की तरह आपको नहीं गूंदना है। अंदर से इसको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रखना है ताकि हमारे gulab jamun सॉफ्ट बने। तो इसलिए आपको पूड़ी वाला या रोटी वाला आटा नहीं गूंदना है। बस कोशिश यही करनी है कि जितना हो सके उतना हल्का, एक होता है ना हल्कापन होता है डो में, तो वो चीज़ रहनी चाहिए अंदर से। बस इस तरीके से मल के थोड़ा सा और ढक के रख देंगे हम पंद्रह मिनट के लिए। और जब तक यहाँ पर अपनी कढ़ाई में हम डालेंगे चीनी चाशनी बनाने के लिए। तो चाशनी बनाने के लिए हमने जितना हमने प्रीमिक्स लिया था उतनी हमने चीनी ली है। और अभी गैस ऑन की नहीं है हमने। अब हम गैस भी ऑन करेंगे और इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी भी हम उतना ही ऐड करेंगे जितना हमने चीनी लिया है। तो एकदम परफेक्ट आपकी चाशनी बन के रेडी होगी। डेढ़ कप हमने पानी लिया है और डेढ़ कप हमने चीनी ली है। और अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है, मीडियम लो, और अच्छे से हमें पकने देना है। पाँच मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे लो फ्लेम पे। जब तक अपने डो को तैयार कर लेते हैं तो ये देखिए दस से पंद्रह मिनट हमें हो चुके हैं। और डो को एक बार हाथों में घी लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से घी लगाने के बाद अच्छे से और डो को हम मसलेंगे, सॉफ्ट करेंगे।
डो आपको ऐसा तैयार करना है कि गोलियाँ बनाते टाइम आपकी जो गोलियाँ बनेंगी ना gulab jamun की, वो फटे नहीं, उनमें दरारें नहीं आए। तो एक बार हम गोलियाँ बना के चेक कर लेंगे दरार आ रही है या नहीं। देखिए बहुत ज़्यादा दरार आ रही है तो ये गलत है। अभी इसको और मसल के थोड़ा सा और हमें ठीक करना है, सॉफ्ट करना है। तो हमने कर लिया था सॉफ्ट। अब हम गोलियाँ बनाएंगे और चेक करेंगे। इस तरीके से आप दोनों हाथों में अलट पलट करेंगे ना तो आपके एकदम gulab jamun गोल बनेंगे, ठीक बनेंगे और ज़्यादा दरारें बिल्कुल भी नहीं आएंगी। तो इस तरीके से हाथों में अलट पलट ज़रूर करें। ये देखिए आप देख सकते हैं हमारा एकदम परफेक्ट बना है gulab jamun, यानी गोलियां अभी gulab jamun बनके तैयार नहीं हुआ है। और इस तरीके से हम दूसरे gulab jamun भी बना के तैयार कर लेंगे एक एक करके सारे। देखिए दूसरी गोली भी हमने तैयार कर ली है और ये देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल भी दरार नहीं आई है। और इसी तरीके से हमने सारी गोलियां बना के एकदम रेडी कर ली है। और दो gulab jamun हमने बड़े वाले बनाए हैं, यानी लंबे वाले। और चाशनी को आपको ऐसा बनाना है कि उसमें तार नहीं आनी चाहिए, मतलब थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए बस। और चाशनी अभी हमारी रेडी नहीं हुई है, थोड़ी सी और पकानी बाकी है। और इसमें इससे पहले डाल देंगे इलायची पाउडर। आप चाहें तो मेरे पास इलायची पाउडर था तो इसलिए मैंने आधी चम्मच से भी कम इलायची पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो जो हरी वाली इलायची होती है साबुत वाली, उसको भी आप अच्छे से कूट के डाल सकते हैं। और यहाँ हमने चढ़ा ली है दूसरे गैस पे कढ़ाई तेल वाली, यानी ऑयल वाली, रिफाइंड ऑयल यूज किया है हमने। और रिफाइंड आपको ऐसा गर्म करना है कि मतलब ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ठंडा होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए। और गोलियां डाल के आपको तेल को ना ऐसे गोलियों के ऊपर अच्छे से डालना है ताकि आपके gulab jamun जो है ना वो बहुत अच्छे से अंदर तक पकें और फटे नहीं। अगर आप डाल के ऐसी छोड़ दोगे ना तो आपके gulab jamun फटने लग जाएंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि चम्मच ना मतलब gulab jamun को टच भी ना हो और gulab jamun के ऊपर प्रॉपर तेल भी जाए, आपका ऑयल भी जाए इस तरीके से, तो आपके gulab jamun बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और एकदम बढ़िया बनेंगे, एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से हमारे gulab jamun फ्राई हो रहे हैं और इनमें दरारें भी नहीं पड़ी हैं और काफ़ी अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। और गोलियां आपको छोटी-छोटी बनानी है अगर आपको थोड़े मीडियम साइज़ के gulab jamun खाने हैं तो। मुझे थोड़े से बड़े साइज़ के खाने थे, मेरे बड़े साइज़ का खाने का मन हो रहा था तो इसलिए मैंने बड़े साइज़ के बनाए हैं। तो ये फ्राई होने के बाद थोड़े बड़े हो साइज़ के हो जाते हैं, उसके बाद जब चाशनी में जाते हैं तो ये और ज़्यादा बड़े साइज़ के हो जाते हैं। तो इसलिए मैंने बड़े खाने थे तो इसलिए मैंने बड़े साइज़ के बनाए हैं। आप छोटी-छोटी सी गोलियां बनाना, उससे ना मतलब आपके gulab jamun आराम से तीस पैंतीस आराम से बन जाएंगे gulab jamun.
मेरे कम बनेंगे क्योंकि मैंने कम बनाए हैं, क्योंकि मुझे बड़े साइज़ के खाने थे इसलिए मैंने बड़े साइज़ के बनाए हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं हमारे gulab jamun काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और जैसा आपको कलर चाहिए वैसा कलर आप कर सकते हैं। आपको थोड़े ब्लैक वाले खाने हैं
तो आपको कलर थोड़ा सा ज़्यादा डार्क करना पड़ेगा और अगर आपको नॉर्मली खाने हैं, जैसे हलवाइयों के पास होते हैं, शादी ब्याह में होते हैं, तो आपको इस तरीके से ही गोल्डन करना पड़ेगा, गोल्डन से थोड़ा सा ज़्यादा, जैसे मैंने किया है। तो आप देख सकते हैं gulab जामुन का कलर बहुत ज़्यादा सुंदर आएगा, प्यारा आएगा। और ये देखिए, ये दो हमने लंबे साइज के gulab jamun बनाए थे, उनको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये फूल भी चुके हैं, मतलब बड़े साइज़ के हो गए हैं और ज़्यादा, और जब ये चाशनी में जाएंगे तो और ज़्यादा हो जाएंगे। अब एक बार चेक कर लेते हैं अपनी चाशनी। तो ये देखिए चाशनी चिपचिपी हमारी तैयार हो चुकी है जैसी हमें चाहिए थी। और हम एक एक करके gulab jamun ऐड करेंगे। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप gulab jamun चाशनी के अंदर डालेंगे तो चाशनी एकदम गर्म होनी चाहिए, ठंडी नहीं होनी चाहिए, वरना तो gulab jamun आपके छोटे रह जाएंगे और अंदर से रसीले बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि चाशनी एकदम गर्म होनी चाहिए। और चाशनी के अंदर हमने अच्छे से gulab jamun ऐड कर दिए हैं। और ये देखिए एक घंटे बाद आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे gulab jamun बनके तैयार हुए हैं। मुझे तो देख के मुंह में पानी आ गया। आप बताइए कमेंट करके कि आपको कैसे लगेंगे। और ये देखिए एकदम सॉफ्ट बने हैं हमारे gulab jamun और अंदर से एकदम रसीले बने हैं। आप देख सकते हैं इसी तरीके से घर पर बना के बहुत ही आसानी से आप खा सकते हैं। और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। जब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।